फेलो दोस्तों स्वागत है हमारा चैनल में आज हम बात करने बाले हैं सेमेनिस कॉम्पानी का स्याम हर्ट के बारे में तो दोस्तो दाल में मिर्ची का तड़का लगा के आज की वीडियो सुरू करते हैं सेमिनिस कमपानी का स्याम होट यह एक हाइबरीट चिल्ली की भेराइटी है दोस्तों अगर आप इस साल चिल्ली की खेती करना चाहते हैं तो सेमिनिस कमपानी का स्याम होट भेराइटी आपके लिए बेस्ट अप्शन हो सकता है अब बात करते हैं दोस्तो इस भैराइटी की चिल्ली यानी मिर्च की खेती कौन-कौन सी सीजन में हो सकती है तो वो इस प्रकार है की खरीप रभी और समर सीजन में भी इस भैराइटी का मिर्च की खेती हो सकती है या फिर आप कर सकते हैं दोस्तो बात करें कौन-कन से स्टेट में इसकी खेती हो सकती है वो इस प्रकार है कि खरीब सिजन में यूपी हरियाना वेस्ट बेंगल करनाटका औरिशा चतिस गड़ महाराष्ट्र में इसकी खेती कर सकते हैं और रवी सीजन में यूपी उतराखन पंजाब हरियालना वेस्ट बेंगल ओरिसा बिहार चतिसगड महाराष्ट्र और करनाटका में भी इसका खेती कर सकते हैं और समर सीजन में यूपी, उतराखन, पंजाब, हर्यालना, छतिसगड, महाराष्ट और करनाटका में भी इसका खेती कर सकते हैं बात करें इसकी प्राइस रेंज की बारे में तो 6.80 ग्राम 305 रूपीस में प्रिंट रेट दिया गया है जब की इसका एक पेकेट मेंने 300 रूपीस में खरीदा था, हो सकता है कि दोस्तों आपके एरिया में प्राइस थोड़ा ज्यादा या फिर कम पर भी मिल सकता है अगर आप इस वेराइटी की बीच खरीना चाहते हैं तो किसी भी सीड सब या फिर फोटिलाजर सब में आसानी से मिल जाएगा या फिर आप ओनलाइन सॉपिंग साइट पर भी खरी सकते हैं दोस्तों अब बात करते हैं दोस्तों इसकी खेती के बारे में तो इसका नौसरी किसी भी महिने में त्यार कर सकते हैं क्यूंकि इस वेराइटी का मिर्च की खेती खरीप रभी और समर सीजन में हो सकती है जब प्लांट किस दिन से तिस दिन तक का हो जाए तब आप प्लांटेशन कर सकते हैं और दोस्तों जब आप नौसरी त्यार करते हैं तब खास करके इडिंग ट्रे में इसका नौसरी त्यार किजिए ताकी प्लांटेशन में कोई भी दिर्कत ना हो और अच्ची से आप प्लांटेशन कर सकें और दोस्तों इस भेराइटी की वान प्याकेट में लगभग पनरो सो सीड्स निकलते हैं यह कमपानी का भी दाबा है और सच्ची में निकलता है दोस्तों क्योंकि हमने इस भेराइटी की मिच की खेती किया था और वीच लगभग पनरो सो निकलता है ऐसे ही इन्फर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल में नए आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर हिट कीजिए दोस्तों ताक कि हमारे वीडियो का नोटिफिकरसंग सबसे पहले आपको पहुंच जाए वीडियो देखने के लिए थैंक्यू दोस्तों